दिल्ली गेंगरेपने आजे एक वर्ष पूर्ण थेगव। एक वर्ष बाद पन महिला और निस्तुलक्षान लेने हजुपन किटलाक प्रस्णों उद्भवित रहाचे। अई सवाल एथे रहाचे क्या प्रकार्न हिचकारा कृतियों देश बाग क्या रहाचे। अग्रणियों आम आमले हजुपन सरकार निस्तुलक्षानी बाबत पर कड़कायती कामकीरी करामा निश्फण निवरी जे ते सवाल चोक का सुठी रहाचे। खुद महिला नेताओ अने अग्रणियों आमामले हजुपन सरकार निश्फण हुआनो मत व्यक्त करेचे। जबें संसद चल रही थी और संसद में हमने सर्वसंमती से संकल्ब पारिद किया। उसके बाद जो उसमे कानून था उस पर पुडर विचार हुआ, सबसे सलाह ली गई और उसको सख्त बनाने के लिए कदब उठाए गए और वो कानून पारिथ हुआ देखे आज 16 दिसंबर का दिन हमारे लिए बहुत ही एक कहना चाहिए अशुब दिन है जिस दिन एक ऐसे एक लड़की के साथ विचारी के साथ में इस तरह का जो दुर्भागे पुन काम हुआ है उसको हम एक काला दिन कह सकते हैं और जहां तक सवाले सुरक्षा का तो कानून बने हैं उन मुल्जिमों को सजा भी हुई है लेकिन अभी मैं समझती हूँ बहुत कुछ होना बाकी है देखो कहां पहुंचा यह बहुत बड़ा है प्रसनि हम कहीं नहीं पहुंचेगी शुरुवाती नहीं किया है तो कहां पहुंचेगी कानून बनाई एक जो बहुत सारे जो नुर्बया फंड के बर उसमें से एक पहिसा कर्च नहीं है तो उससे ही आपको सारा कहानी पता चल जाती है कितना युरस्पोंसिबल है कि उस वकत इतना बड़ा एक प्रोटेस था इतना बड़ा एंगर था इस वज़े से सरकार ने बहुत सालों से महिला संगतनों ने गोल रहे ही कि जो क्रिमिनल लौ अमेंडमेंट बिलको लाने का मगर उस वकत ओर लेके आई है एक साल हो गए लोग आज शोक संतब्त हैं लेकिन मेरा कहना है कि जो सबसे बड़ी चीज थी जब क्रिमिनल लौ अमेंडमेंट आया और कानून हम सक्त लाए लेकिन उसके बाद भी एक साल में क्राइम अगेंस विमन बढ़ा है कम नहीं हुआ हम क्राइम को कंट्रोल नहीं कर पाए सबसे पहली चीज हमारी होनी चाहिए थी कि क्राइम को प्रिवेंट करना इस गांग रेप के बाद भी बंबरी में शक्ती में गांग रेप हुआ उसमें भी जो गांग रेप कर रहे हैं उस पर चेक लगता अतमा महिला अग्रणियों ने आपे सांपड़ी सव कोई माती एकस सूर निकड़ी रहो चे कि हजुश अरुवातत नथी करी तो क्याई पहुँचया थी सवाल अयोग्य जानाय रहो चे पर सवाले उठी रहो चे अखरे निर स्तिती चाली रही चे त्यां कोई हरकत नथी थे रही तेना माठे कोई अवाज नथी उठावतू ते लोको जवाबदार अतमाम विशे वदू विगते चरचा करा मांटे अपनी साथे स्टूडियो मां महमानों उपस्ती चे मिना बेन जकताब चानिता एडवोकेट अने सो अने आप प्रश्न फरी एकवा सामय आभी रहा होचे आपने सु लागे चा एक वरस्त धरिब्यान जे घटना घटी त्यारपाद जे प्रहतनों थावा जोएता हाता शुए थाया इतला बदा नथी थाया बले आपने लोग जुवार थायो मीडिया ये बहुँ सपोर्ट आ जुडिशेर ये जे स्टेप्स लेवा आता है फास्ट्रेक कोर्ट्स करी दे भी आतिया रेप रिलेटेड मैटर माटे कर्णिक्शन्स वदारी लेवा आता ताकि युना एक टॉप डाउन एप्रोच रेन लोगों घबर आइकान के फर्स पहला टाइम थी कही हुँछे के ल रेपना केसित आना थी वधायर हुआ जो ये पर अत्यारे बेनो है बोल्वाने हिम्मत करी चे बेनो आगलाई ने बोली रहा चे एटला आइट रहा चे ताकि सोसाइटी में चेंज आवे बिलकुल एई चेंज जो कहस पने जो मड़ी रहा हो चे मिना जी आपनी पास जो छे तेनों उप्युक करती महिलाओ थाई चे खरी? अने त्यार बाद जिटला जिटला किसी जे मरुजाने पन त्यारे ताकिव ए प्रमाणे के आ केसो जेचे एनी रिपोर्टेड संख्या वधी? सी, कोई गुणा जेचे एक आई बोव धारे थाई रहा चे उना दी? पड़ एनना रिपोर्ट करवादी जे संख्या वधी? एना कारने आ बद्धी जे एक पॉजिटिव बाबत थाई? एक पॉजिटिव बाबत मां काईदा मां एमेंडमेंट तो आविए चे पर हजूपन कन्विक्षन जेचे, कन्विक्षन ओछू छे एले के सजार जेचे सजानों प्रावाण ओछू छे आवाज ए गुणेगारो जे आवा प्रकारने दुषकर्म करिया बाज पड आज हुगोरियों साथे एना परिवार साथे एनने जे फाइनांशिल पोजिशन होई छे के एनुज जे सोशिल स्टेटेस होई चे एनने लई और समाधेन मां प्रयक्त नों खूब दबाण करवामा आवे चे और एमां तं करिया आपई पड़े कि आवा प्रकारनी जारे तमारी पर दागधम की वधी जाये तो तमें कया तंत्रों नी हेल प्लेशको अ बदु थातू ना थी एना काराणे समधन माट इनके प्रकार न प्रवायत न थाय छे एकले मात्र आवा प्रकारना किस्ताओ चौपडे नों द सब्सक्राइब सब्सक्राइब सब्सक्राइब